नमस्कार, स्वागत है आपका HCN News में और मैं हूं कमल। महाराष्ट्र में सरकार को लेकर अब भी सस्पेंस कायम है। शिवसेना की अगुवाई में सरकार बनाने को लेकर अभी तक कांग्रेस और एनसीपी ने अपना रुख स्पष्ट नहीं किया है। सरकार को लेकर चल रही आपाधापी के बीच जमीयत उलेमा ए हिंद का एक पत्र वायरल हो रहा है, जिसमें कहा गया है कि शिवसेना की अगुवाई में सरकार को समर्थन देना कांग्रेस के लिए हानिकारक होगा। ये भी दावा किया गया है कि संगठन ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को अपनी भावना से अवगत करा दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को लिखे गए इस कथित पत्र में जमीयत उलेमा ए हिंद के अध्यक्ष अरशद मदनी ने लिखा है कि मैं आपका ध्यान महाराष्ट्र में चल रही गंदी राजनीति की ओर खींचना चाहता हूं। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि आप शिवसेना को समर्थन देने के बारे में सोच रही हैं। ये फैसला कांग्रेस पार्टी के लिए काफ़ी खतरनाक होगा। लेकिन जब एक निजी चैनल ने अरशद मदनी से संपर्क किया तो उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को ऐसा कोई पत्र नहीं भेजा गया है। उन्होंने कहा कि सरकार में कौन होगा और कौन सरकार बनाना चाहता है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम किसी को ऐसी सलाह नहीं देते हैं। हमने कभी कांग्रेस पार्टी या उनके नेता को पत्र नहीं लिखा है। राजनीति से हमारा कोई वास्ता नहीं है। महाराष्ट्र में हुए विधानसभा चुनाव के नतीजे 24 अक्टूबर को आए थे। बीजेपी को सबसे ज्यादा 105 सीटें मिली थी। शिवसेना को छप्पन, एनसीपी को चौवन और कांग्रेस पार्टी को महज 44 सीटों से संतोष करना पड़ा था। शिवसेना और बीजेपी ने मिलकर चुनाव लड़ा था और उसके गठबंधन को बहुमत भी मिल गया था। ऐसा लग रहा था कि महाराष्ट्र में आसानी से बीजेपी और शिवसेना की सरकार बन जाएगी, लेकिन मुख्यमंत्री पद को लेकर तकरार ऐसी बढ़ी कि दोनों पार्टियों के रास्ते अलग-अलग हो गए। शिवसेना का दावा है कि एनसीपी और कांग्रेस के समर्थन से वो राज्य में सरकार बना लेगी, लेकिन अभी तक इस बारे में स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। अभी तक मुलाकातों का दौर चल रहा है। सोमवार को शरद पवार ने सोनिया गांधी से मुलाकात की थी। इसके बाद भी लगा था कि अब शायद सरकार पर सस्पेंस समाप्त होने वाला है। उसके बाद कल यानी कि बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अचानक शरद पवार की मुलाकात हुई थी, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार काफी गर्म था कि महाराष्ट्र की सियासत को लेकर चर्चा हुई थी, लेकिन शरद पवार ने मोदी की मुलाकात महज किसानों की बदहाली को लेकर हुई थी। मुलाकात के बाद उन्होंने कहा था कि सरकार बनाने के मुद्दे पर कोई बातचीत नहीं हुई है। इस समय महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू है और सरकार बनाने को लेकर सस्पेंस बरकरार है। लेकिन आज कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक दिल्ली में सोनिया गांधी की अध्यक्षता में हुई है, जिसके बाद कांग्रेस के दिग्गज नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि चर्चा सरकार और गठबंधन को लेकर हुई है और सस्पेंस जल्द समाप्त होगा। अब देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में क्या महाराष्ट्र को नया मुख्यमंत्री मिलेगा, महाराष्ट्र की सत्ता पे मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कौन बैठेगा, इसे लेकर अभी भी असमंजस की स्थिति है। लेकिन इतना तय है कि महाराष्ट्र की सियासत अभी गरमाई हुई है और किसानों की समस्या बदहाली को लेकर जो चर्चाओं का बाजार गर्म है, महज एक नेता उसे बस अपने मुद्दे के तौर पर देखना चाहते हैं, लेकिन महाराष्ट्र की जनता को अभी तक एक अस्थायी सरकार नहीं मिली है। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और जो दर्शक HCN News पहली बार देख रहे हो वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।